गुड मॉर्निंग बच्चों, आज की इस वीडियो सेशन में हम लोग TENSE से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट रूल्स को देखेंगे। ये TENSE से रिलेटेड जो इंपॉर्टेंट रूल्स होंगे ये कॉमन एरर को हल करने में काफी मददगार साबित होंगे और TENSE से रिलेटेड कॉमन एरर आपको हर परीक्षाओं में देखने को मिलेंगे, चाहे वो परीक्षा चाहे वो इंटरमीडिएट लेवल हो या वो ग्रेजुएट लेवल हो। ये TENSE का ये दूसरा ये वीडियो होगा। इसके पहले वाले वीडियो में भी हम लोगों ने इंपॉर्टेंट रूल्स को देखा था, देखा था कि कैसे हम आ, किसी वर्ब का हम कंटिन्यूअस TENSE में यूज नहीं कर पाते हैं, वो सिंपल TENSE में ही आएंगे, तो इत्यादि इन चीजों को हम लोगों ने देखा था। आज के इस वीडियो सेशन में हम लोग कुछ बेहद इंपॉर्टेंट रूल्स को देखेंगे। तो चलिए बिना समय गंवाए इस वीडियो की शुरुआत करते हैं रूल नंबर वन से। देखिए रूल नंबर वन हमारा क्या कहता है। रूल नंबर वन कहता है आज का कि हम किस तरह के दो TENSE को एक साथ रख सकते हैं और दो TENSE को हम एक साथ नहीं रख सकते हैं। पहले हमें ये देखना है, ठीक है ना। तो चलिए रूल नंबर वन अब हम मेंशन करने जा रहे हैं। चलिए, यानी कि कहने का मतलब है कि दो फ्यूचर सिंपल TENSE, ठीक है ना, दो सिंपल फ्यूचर एक साथ नहीं रखा जा सकता। एक ही वाक्य में दो फ्यूचर सिंपल नहीं हो सकते हैं। पहले आप इस चीज को समझिए, हम एक साथ क्या कर सकते हैं और एक साथ क्या नहीं कर सकते, इस चीज को देखा जाए। दो सिंपल फ्यूचर को एक साथ नहीं रखा जा सकता है। हाँ, तो इसके जगह पर क्या हो सकता है, थोड़ा सा अब इस चीज के बारे में बात कर लिया जाए। यदि दो सिंपल फ्यूचर दिया है तो एक साथ नहीं रहेगा, तो एक साथ नहीं रहेगा तो हम किसको हटाएंगे और किसको रखेंगे, थोड़ा सा देखते हैं। देखिए हम फ्यूचर सिंपल के साथ हम क्या कर सकते हैं, थोड़ा सा आगे बात को देखते हैं। हम फ्यूचर सिंपल के साथ हम फ्यूचर सिंपल के साथ हम प्रेजेंट सिंपल को रख सकते हैं, है ना। हम फ्यूचर सिंपल के साथ हम प्रेजेंट सिंपल को रख सकते हैं, ये चीज हो सकता है। या हम इसको भी प्रेजेंट सिंपल बना सकते हैं। दो प्रेजेंट सिंपल, दो प्रेजेंट सिंपल TENSE एक साथ हो सकते हैं। हम, हमें ये देखना है आज की इस वीडियो सेशन में कि हम एक साथ क्या रख सकते हैं और एक साथ क्या नहीं रख सकते हैं। तो इससे रिलेटेड काफी आपको कॉमन एरर देखने को मिलेंगे। दो फ्यूचर सिंपल दिए रहते हैं, अब हमें ये देखना है कि हमें किस फ्यूचर सिंपल को रखना है और किसको हटाना है। देखिए ये बहुत इंपॉर्टेंट रूल है, थोड़ा सा इस रूल को एक बार फिर से हम एक्सप्लेन करते हैं कि हम फ्यूचर सिंपल के साथ हम प्रेजेंट सिंपल रख सकते हैं। तो किस तरह का, कहां क्या हो सकता है कि हम यहां भी ऐसा भी ये घूम सकता है, present simple plus future simple, इसको हम ऐसे भी घुमा सकते हैं, ये चीज ऐसे भी हो सकता है, प्रेजेंट सिंपल, ठीक है, अब प्लस फ्यूचर सिंपल, इधर उधर वाली बात हो सकती है। हम इधर वाले को इधर ला सकते हैं और इधर वाले को हम इधर ले जा सकते हैं। ये चीज इंटरचेंजेबल है, ये परिवर्तनशील है। लेकिन हमें ये देखना है कि हम किस तरह के फ्यूचर सिंपल को हटाएंगे और किसको रखेंगे। देखिए दो तरह के क्लॉज होते हैं, एक होता है मेन क्लॉज और एक होता है सबऑर्डिनेट क्लॉज। पहले इस चीज को समझा जाए, पहले कुछ बेसिक को देखा, देखा जाए। देखिए दो तरह के क्लॉज हैं, एक होता है, अगर क्लॉज के बारे में बात करते हैं तो हमें क्लॉज दो तरह के मिलते हैं। एक होता है हमारा मेन क्लॉज, ठीक है ना, और एक होता है हमारा सबऑर्डिनेट क्लॉज। पहले इस चीज को पहले समझा जाए, ठीक है।
तो <clears throat> चलिए इसको थोड़ा सा देखा जाए। एक होता है मेन क्लॉज और एक होता है सबऑर्डिनेट क्लॉज। तो मेन क्लॉज जो होता है ना, ये फ्यूचर सिंपल में रह सकता है। मेन क्लॉज जो है ये फ्यूचर सिंपल में होता है। अच्छा, मेन क्लॉज ऑलराउंडर क्लॉज है, आप ऐसा समझिए। मेन क्लॉज को हम ऑलराउंडर क्लॉज समझ के चलते हैं थोड़ा समय के लिए। हम इसे हम इसे फ्यूचर सिंपल में रख सकते हैं, हम मेन क्लॉज को प्रेजेंट सिंपल में भी रख सकते हैं, मतलब इसको हम बदल सकते हैं। हम इसको प्रेजेंट सिंपल में भी वाक्य के अनुसार हम इसको रख सकते हैं, इसमें कोई बुराई नहीं है। लेकिन सबऑर्डिनेट क्लॉज में कभी भी सिंपल फ्यूचर सिंपल नहीं रहेगा, ठीक है ना। मेन क्लॉज में फ्यूचर रहेगा लेकिन सबऑर्डिनेट क्लॉज में फ्यूचर नहीं रहेगा। तो फ्यूचर सिंपल का जगह जो सबऑर्डिनेट क्लॉज में खत्म है। तो कहने का मतलब है कि सबऑर्डिनेट क्लॉज जहां रहेगा वहां का फ्यूचर सिंपल हटेगा। आप इसको सिंपल भाषा में समझिए कि सबऑर्डिनेट क्लॉज में फ्यूचर सिंपल नहीं हो सकता है। तो फ्यूचर सिंपल यदि हमको रखना है तो उसके लिए मेन क्लॉज है, थोड़ा ध्यान दिया जाए। फ्यूचर सिंपल रखना है तो मेन क्लॉज, ठीक है। तो चलिए अब यहां पर सबऑर्डिनेट क्लॉज में फ्यूचर सिंपल नहीं रहेगा तो बचा क्या, बचा प्रेजेंट सिंपल। तो हम इसे प्रेजेंट सिंपल में हम इसे रख सकते हैं। यानी कि हम आप यूं समझें कि दो फ्यूचर सिंपल एक साथ यूज नहीं होंगे, जबकि दो प्रेजेंट सिंपल एक साथ यूज कर सकते हैं या दो फ्यूचर सिंपल हम एक साथ यूज कर सकते हैं। आप इस डेटा को थोड़ा ध्यानपूर्वक देखें, ये जो चार्ट दिया गया है ना, इसे आप ध्यानपूर्वक देखें, इससे सारा चीज क्लियर हो जाएगा। देखिए future plus future wrong, future के साथ प्रेजेंट ओके और दो प्रेजेंट टेंस ओके। चलिए इसे एक सेंटेंस से समझा जाए तो बेहतर लगेगा, है ना। सेंटेंस इस चीज को समझाने में मददगार साबित होगा। तो अभी हम लोगों ने क्या देखा कि सबऑर्डिनेट क्लॉज जहां रहेगा, चाहे वह वाक्य के शुरू में हो या वाक्य के अंत में हो, सबऑर्डिनेट क्लॉज जहां रहेगा वहां फ्यूचर सिंपल नहीं रहेगा। चलिए अब सवाल आपका ये होता है कि हम कैसे पहचान करेंगे कि दिया हुआ वाक्य सबऑर्डिनेट क्लॉज है। एक थोड़ा सा आपको ब्रीफ में लेके चलता हूं, संक्षेप में लेके चलता हूं, बहुत ज्यादा नहीं। चलिए तो फिर इसको थोड़ा सा देखते हैं। कुछ ऐसे सबऑर्डिनेटर हैं, पहले इसको समझा जाए। ये जहां रहेंगे, जहां लगेंगे, वहां का आगे का वाक्य, उसके पहले का नहीं, उसके आगे का वाक्य सबऑर्डिनेट क्लॉज हो जाएगा। जैसे देखिए W H word, important subordinators समझ लीजिए, मुख्य है ना, मेन सबऑर्डिनेटर्स मैं आपको दे देता हूं। चलिए ये वैसे सबऑर्डिनेटर होंगे, ये जहां रहेंगे, ठीक है ना, वहां का वाक्य क्या हो जाएगा, सबऑर्डिनेट क्लॉज हो जाएगा। जैसे देखिए डब्ल्यू एच वर्ड, अब डब्ल्यू एच वर्ड जहां रहेगा वहां का वाक्य जो होगा वो सबऑर्डिनेट क्लॉज हो जाएगा। इफ, ठीक है ना, that, unless, until, ठीक है ना, आफ्टर, देखा जाए बिफोर, ठीक है ना, चलिए as soon as, as soon as, ठीक है ना, नो मैटर, थोड़ा ध्यान दिया जाए, लेस्ट। देखिए ये सब क्या बनाते हैं, ये सारी ये सबऑर्डिनेटर्स हैं। अब ये जहां रहेंगे वहां का वाक्य जो होगा वो सबऑर्डिनेट हो जाएगा। हम ये लिख सकते हैं, ये सारी जो बातें हैं, है ना, ये सभी, है ना, सेंटेंस को सेंटेंस को सबऑर्डिनेट बनाते हैं। ये सभी सेंटेंस को क्या बनाते हैं? सबऑर्डिनेट बनाते हैं। अच्छा, अब इनके साथ रूल क्या बताया गया है? इनके साथ है ना future simple tense, future simple tense का यूज नहीं होना चाहिए, ठीक है ना। इनके साथ सिंपल फ्यूचर का यूज जो होगा वो पॉसिबल नहीं है, आप ऐसा समझे। चलिए सेंटेंसेस से बेहतर समझा जा सकता है। डब्ल्यू एच वर्ड आप समझ रहे हैं, who, which, how, what, when, ये डब्ल्यू एच वर्ड हो गया। एक लेके चलता हूं, इफ मतलब यदि, अगर, दैट मतलब कि, अनलेस जब तक कि नहीं। चलिए अनलेस का क्या अर्थ होता है? जब तक कि नहीं। चलिए अनटिल मतलब होता है तक, इसका हिंदी हो जाएगा तक। चलिए आफ्टर मतलब बाद में, आप समझते, बिफोर मतलब पहले, एज सुन एज का हिंदी क्या होता है? ज्यों ही। एज सुन एज का जो हिंदी हो जाएगा, यहाँ यहाँ मेंशन कर देता हूं, ज्यों ही। चलिए नो मैटर का यूज करके बताऊंगा, और लेस्ट मतलब ताकि नहीं, लेस्ट का हिंदी होता है ताकि नहीं। चलिए तो ये सब क्या है? ये सब मेन सबऑर्डिनेटर है। ऐसा नहीं कि सबऑर्डिनेटर की संख्या इतना ही है, और भी सबऑर्डिनेटर हैं, लेकिन ये सारे सबऑर्डिनेटर आपको बार-बार देखने को मिलेंगे। चलिए एक वाक्य से इसको समझा जाए, ठीक है ना, तो पूरी तरह बात क्लियर हो जाएगा। चलिए वाक्य क्या कर रहा है, यदि मैं पटना जाऊंगा। चलिए इसको थोड़ा सा देखा जाए, यदि मैं पटना जाऊंगा, एक वाक्य ये है, मैं तुम्हारे लिए एक गिफ्ट लाऊंगा। चलिए इसको थोड़ा सा समझा जाए, ये क्या कहना चाहता है। तो यदि मैं पटना जाऊंगा, ये कौन सा TENSE है? ये फ्यूचर TENSE है, फ्यूचर इवेंट है। अच्छा चलिए, ये आपका जो है वो फ्यूचर TENSE है। अच्छा ये क्या कहता है, मैं तुम्हारे लिए गिफ्ट लाऊंगा, ये कौन सा TENSE है? ये भी आपका क्या है, फ्यूचर TENSE है। थोड़ा ध्यान दिया जाए। और क्या कहा गया है कि दो फ्यूचर TENSE का प्रयोग एक साथ नहीं होने वाला है। इसका मतलब है कि एक फ्यूचर TENSE को आपको हटाना होगा। चलिए देखिए अब कौन सा फ्यूचर TENSE हटेगा। देखिए यदि से यह वाक्य शुरू है, यदि मैं पटना जाऊंगा, ठीक है, चलिए यदि मैं पटना जाऊंगा, तो ये जो यदि लगा ना, तो यदि के लिए आप क्या इस्तेमाल करेंगे, if I, ठीक है ना। अब ये कौन सा क्लॉज हुआ, तो ये आपका देखिए ये सबऑर्डिनेटर है। अभी क्या बताया गया, इफ को सबऑर्डिनेटर बताया गया है, तो ये कौन सा क्लॉज हुआ, ये हो गया सबऑर्डिनेट क्लॉज, ठीक है ना, ये हो गया सबऑर्डिनेट क्लॉज। मैं तुम्हारे लिए एक गिफ्ट लाऊंगा, ये मेन क्लॉज है, ये किसी पर निर्भर नहीं करता है, ठीक है ना। मैं तुम्हारे लिए एक गिफ्ट लाऊंगा, ठीक है ना। ये कौन सा क्लॉज है? ये मेन क्लॉज है। चलिए अब आपको क्या कहा गया है कि सबऑर्डिनेट क्लॉज में फ्यूचर सिंपल का यूज होगा। अभी आपको बताया गया है कि सबऑर्डिनेट क्लॉज में फ्यूचर सिंपल का यूज नहीं होगा। चलिए, लेकिन मेन क्लॉज में हम फ्यूचर सिंपल का यूज कर सकते हैं। मेन क्लॉज ऑलराउंडर क्लॉज है, ये एक तरह का, या कोई भी टेंस ये ले लेगा, इसमें कोई तरह का भेदभाव नहीं है। तो चलिए यदि हम इसको बनाते हैं, एरर कैसे आपको देखने को मिलेगा, थोड़ा एरर का पहले नेचर देखा जाए। एरर आपको कैसे दिखाई देगा, चलिए इसको पहले जैसे हिंदी लिखा पहले वैसे बनाते हैं। If I will go to Patna, ठीक है ना, आई विल, चलिए लाऊंगा, लाऊंगा वाली बात है ना, I will bring a gift for you. चलिए रूल क्या कहता है, पहले रूल को पहले देखा जाए। रूल कहता है कि दो विल एक साथ नहीं होना चाहिए, ठीक है ना, दो विल एक साथ नहीं होना चाहिए, यानी कि ये जो हमारा सेंटेंस है वो गलत है। चलिए अब हमें किस किस विल को हटाना है थोड़ा सा देख लेते हैं। तो अभी मैं बताया हूं कि सबऑर्डिनेट क्लॉज में फ्यूचर टेंस नहीं होना चाहिए। ये इफ क्या है, ये इफ जो है ना ये सबऑर्डिनेट क्लॉज बना रहा है। इसका मतलब है कि यहां से हमें फ्यूचर को हटाना होगा। ये फ्यूचर रहेगा, ये तो मेन क्लॉज है। देखिए ये जो चीज है ये मेन क्लॉज है, आप ऐसे समझें, और ये जो चीज है वो क्या है, सबऑर्डिनेट क्लॉज है। थोड़ा सा यहां से समझने की कोशिश किया जाए, बहुत इंपॉर्टेंट ये चीज है। अब रूल क्या कहता है कि सबऑर्डिनेट क्लॉज में फ्यूचर टेंस अलाउ नहीं है। इसका मतलब है कि हमारा वाक्य कैसे बनना चाहिए, अगर वाक्य बनाने की बात आ जाएगी तो ऐसे होना चाहिए, इफ आई गो टू, ठीक है ना, पटना, यदि मैं पटना जाऊंगा, देखिए हिंदी होगा जाऊंगा, लेकिन बनेगा आई गो से बनेगा, विल से नहीं बनेगा। क्यों नहीं बनेगा? क्योंकि ये सबऑर्डिनेट क्लॉज है, इफ सबऑर्डिनेट क्लॉज है। तो if I go to Patna I will या शैल, जो भी आप इसको पढ़ लें, बाई ए, बाई या ब्रिंग, जो भी हिंदी निकल रहा है आपको देखना, एक बार चेक करना पड़ेगा, ठीक है ना। I will bring a gift for you, चलिए gift, sorry gift for you. अब हमारा ये वाक्य एक करेक्ट वाक्य बना। हम एक और वाक्य को लेके चलते हैं। चलिए चलिए इस वाक्य को देखा जाए, ये वाक्य क्या कह रहा है, कह रहा है क्या, I will inform you, मैं तुमको सूचित करूंगा, एज सुन एज, ज्यों ही, एज सुन एज का हिंदी क्या है, ज्यों ही, ठीक है ना। I we I shall reach home, जैसे मैं घर पहुंच जाऊंगा मैं तुम्हें सूचित करूंगा। देखिए अभी दोनों क्रिया फ्यूचर में होने वाला है, लेकिन रूल क्या कहता है कि दो विल या दो शैल का प्रयोग एक साथ होना चाहिए तो नहीं होना चाहिए। इसका मतलब है जब नहीं होना चाहिए तो हमारा सेंटेंस ये क्या है, रॉन्ग सेंटेंस है। अब हमको यहां से फ्यूचर हटाना है, एक फ्यूचर को हटाना है। अब कौन सा फ्यूचर हटेगा, तो हम सबऑर्डिनेट क्लॉज वाला फ्यूचर हटाएंगे, हमें ये ध्यान देना है। अच्छा चलिए, एज सुन एज क्या बना रहा है, एज सुन एज एक सबऑर्डिनेटर है, ये इसके आगे का वाक्य, पीछे का नहीं, पीछे का नहीं, आगे का वाक्य। एज सुन एज जिसके साथ लगा रहेगा वो वाक्य सबऑर्डिनेट वाक्य होगा। चलिए इसका मतलब है कि हमारा ये जो एज सुन एज के बाद जो विल है, विल का यूज नहीं होना चाहिए। तो हमारा करेक्ट लाइन कैसे बनेगा, I will inform you as soon as I reach. देखिए I reach home हमारा कंप्लीट वाक्य ऐसे बना। चलिए अब हम एक वाक्य आपको दिखाना ये चाहते हैं। देखिए अभी हम अभी थोड़ा देर पहले क्या कहें कि मेन क्लॉज ऑलराउंडर क्लॉज है, मतलब मेन क्लॉज में भी सिंपल प्रेजेंट हो सकता है, दो सिंपल प्रेजेंट को एक साथ रखा जा सकता है, बहुत इंपॉर्टेंट रूल। देखिए दो सिंपल फ्यूचर एक साथ नहीं, मैं बार बार कह रहा हूं, लेकिन दो प्रेजेंट सिंपल को आप एक साथ रख सकते हैं। Present simple plus present simple, this is okay, ठीक है ना। हम दो प्रेजेंट सिंपल को एक साथ रख सकते हैं, यहां कोई प्रॉब्लम नहीं है। जैसे आप इस वाक्य को देखें, यदि तुम 100 डिग्री सेल्सियस सप्लाई करोगे, सप्लाई करोगे पानी उबलने लगेगा, उबलने लगेगा। चलिए क्या कर रहा है, यदि तुम 100 डिग्री सेल्सियस सप्लाई करोगे पानी को, अगर आप तुम 100 डिग्री सेल्सियस देते हो तो पानी उबलने लगे। देखिए दोनों फ्यूचर क्रियाएं हैं, तो फ्यूचर क्रिया है। अब हमें याद रखना है क्या कि ये इफ, देखिए ये अभी ये तो इफ से स्टार्ट हुआ है, तो इफ वाला वाक्य तो कभी फ्यूचर में होने वाला है नहीं। इफ वाला वाक्य किस में बनेगा, प्रेजेंट सिंपल में बनेगा। चलिए हम यहाँ लिख सकते हैं इफ यू, चलिए सप्लाई, या आधा तो काम कर दिया गया है 100 degree Celsius, if you supply 100 degree, if you will वो रॉन्ग हो जाएगा। चलिए तो पानी उबलने लगेगा। अब यहां पर हम दोनों तरह से बना सकते हैं, वाटर विल बॉयल, चलिए है ना, वाटर विल बॉयल, थोड़ा ध्यान दिया जाए, ये ओके है क्योंकि प्रेजेंट सिंपल के साथ अभी क्या बताया गया है, प्रेजेंट सिंपल के साथ फ्यूचर सिंपल हो सकता है, कोई कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। प्रेजेंट सिंपल के साथ फ्यूचर सिंपल हो सकता है, या हम इसको ऐसे भी लिख सकते हैं, if you supply 100 degree Celsius water boils. देखिए ये मेन क्लॉज है, अब मेन क्लॉज को हम है ना simple future sorry present simple में लिख सकते हैं।
ये हमारा प्रेजेंट सिंपल है। तो दो प्रेजेंट सिंपल को एक साथ रखा जा सकता है। अभी इतना समय का जो वीडियो है, इससे क्या निष्कर्ष निकला कि दो प्रेजेंट सिंपल को हम एक साथ रख सकते हैं। थोड़ा ध्यान दिया जाए, दो प्रेजेंट सिंपल एक साथ रहेगा लेकिन दो सिंपल फ्यूचर एक साथ नहीं रहेगा। तो चलिए, ये हमारा रूल नंबर वन काफी इंपॉर्टेंट है। अब इसी प्रकार से हम नेक्स्ट रूल की ओर आगे मूव करते हैं। चलिए, हमारा नेक्स्ट रूल कहता है क्या कि दो, देखिए, दो पास्ट परफेक्ट, दो पास्ट परफेक्ट एक साथ नहीं रहेगा। अभी तो मैं प्रेजेंट सॉरी फ्यूचर सिंपल के बारे में बात किया था कि दो विल एक साथ नहीं। अब मैं बताऊंगा कि दो हैड एक साथ नहीं, दो past perfect tense, past perfect tense, ये रूल नंबर टू रख लीजिए। दो पास्ट परफेक्ट टेंस एक साथ प्रयोग नहीं होंगे, है ना, दो पास्ट परफेक्ट टेंस एक साथ प्रयोग नहीं होंगे। चलिए, है ना, ये जो चीज है ना, ये सुपर रॉन्ग है, थोड़ा सा रॉन्ग नहीं है, ये बड़ा रॉन्ग है। दो पास्ट परफेक्ट टेंस का प्रयोग हम एक साथ नहीं कर सकते हैं। चलिए, हाँ, तो क्या हो सकता है, तो पास्ट परफेक्ट के साथ थोड़ा ध्यान दीजिए, क्या हो सकता है, तो पास्ट परफेक्ट टेंस के साथ, है ना, सिंपल पास्ट टेंस हो सकता है, पास्ट सिंपल टेंस हो सकता है। आप ऐसे समझे, ये ये जो चीज है ना, ये ओके है, यानी कि हम पास्ट परफेक्ट के साथ हम पास्ट सिंपल रख सकते हैं। या अभी जैसे कि मैंने अभी थोड़ा देर पहले क्या कहा था, दो प्रेजेंट सिंपल को आप एक साथ रख सकते हैं, तो दो पास्ट सिंपल भी उसके अनुसार दो पास्ट सिंपल टेंस भी एक साथ प्रयोग हो सकते हैं। ये बहुत इंपॉर्टेंट रूल है, आप ऐसे समझिए, इससे आपको कॉमन एरर काफी और काफी देखने को मिलेंगे। बेसिक थोड़ा कॉन्सेप्ट को सुधारा जाए, दो हैड एक साथ नहीं, ठीक है, लेकिन हम दो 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 पास्ट सिंपल एक साथ हो सकता है, ये एकदम सही है। पास्ट परफेक्ट के साथ सिंपल पास्ट रख सकते हैं, ये भी ठीक है। अब देखिए, अब कौन से पास्ट परफेक्ट को हमें हटाना है, ठीक है ना। अब बात यह है कि दो पास्ट परफेक्ट एक साथ नहीं रहेंगे, तो आखिर आप किसी तो पास्ट परफेक्ट को हटाइएगा ही, दोनों में से एक को तो हटाना है, तो कौन रहेगा और कौन हटेगा, थोड़ा सा इसको देखा जाए, ठीक है। देखिए, हम लोगों ने बहुत पहले बेसिक रूल्स को पढ़ा होगा कि जब पास्ट में, जब भूतकाल में दो क्रियाएं होती हैं अलग-अलग समय पर, यदि भूतकाल में दो क्रियाएं अलग-अलग समय पर होती है, तो जो क्रिया पहले होता है वो पास्ट परफेक्ट टेंस, और जो क्रिया बाद में होता है वो पा, पास्ट सिंपल टेंस के नियम से बनता है, ठीक है। रूल क्या कहता है, यदि है ना पास्ट में, मतलब भूतकाल में, पास्ट का मतलब भूतकाल में, है ना, पास्ट में अलग-अलग समय पर, अलग-अलग समय पर दो क्रियाएं होती हैं, दो क्रियाएं होती हैं तो पहली क्रिया, ठीक है ना, पास्ट परफेक्ट टेंस। पहली क्रिया कौन सा टेंस? पास्ट परफेक्ट टेंस, ठीक है ना। और पास्ट परफेक्ट टेंस का क्या स्ट्रक्चर है? Subject plus had plus V three plus object. देखिए बहुत आसान है, यदि पास्ट में अलग अलग समय पर दो क्रियाएं होती हैं तो पहली क्रिया पास्ट परफेक्ट टेंस, ठीक है, तथा दूसरी क्रिया, दूसरी क्रिया, ठीक है ना, पास्ट सिंपल टेंस, तथा दूसरी क्रिया पास्ट सिंपल टेंस। अब पास्ट सिंपल टेंस का स्ट्रक्चर क्या है? Subject plus V two plus object, है ना, दूसरी क्रिया पास्ट सिंपल टेंस से बनती है। चलिए आप इसको ये समझें, यानी कि हम किस पास्ट परफेक्ट को हटाएंगे जिसमें दूसरी क्रिया की चर्चा की जाएगी, ठीक है ना। जैसे आप इस वाक्य को देखें, डॉक्टर के आने के पहले, ठीक है ना, रोगी मर चुका था। डॉक्टर के आने के पहले रोगी मर चुका था। हमें ट्रांसलेशन तो बनाने को एग्जाम में मिलेगा नहीं, हमें क्या मिलेगा तो कॉमन एरर खोजने के लिए दिया जाएगा। आपको गलती खोजना है कि कहाँ पर गलत है, तो सीधे पहले जैसे सवाल आता है पहले वैसे सवाल को लेकर चला जाए। सवाल इस तरह से मिलेगा, द पेशेंट हैड डाइड, ठीक है ना, बिफोर द डॉक्टर, ठीक है ना, हैड, है ना, कम। चलिए इसको थोड़ा सा समझा जाए, ये वाक्य में कितना गलत है कितना सही है, वाक्य कितना गलत है कितना सही है, थोड़ा सा इसको देखा जाए। ये वाक्य पूरी तरह गलत है। क्यों गलत है? तो दो हैड एक साथ नहीं रहेगा। चलिए इस आधार से ये वाक्य गलत है, तो एक हैड को हटाना होगा। अब कौन सा हैड हटेगा? आपको अभी क्या बताया गया है कि जो क्रिया पहले होता है वो पास्ट परफेक्ट के नियम से बनेगा और जो क्रिया बाद में होता है वो पास्ट सिंपल के नियम से बनेगा। चलिए तो द पेशेंट हैड डाइड, ये पहले काम हुआ ना, पहले रोगी मरा है ना, रोगी मर चुका था, ये पहला एक्शन, ये फर्स्ट, ये फर्स्ट क्रिया हुआ ना, ये प्रथम क्रिया हुआ, और रोगी मर गया था, ये प्रथम क्रिया हुआ। डॉक्टर का आना ये दूसरा क्रिया हुआ ना, ये क्रिया नंबर ये दूसरा क्रिया हुआ। थोड़ा सा ध्यान से देखा जाए, बहुत इंपॉर्टेंट बात है, ये दूसरा क्रिया हुआ। तो पहला क्रिया किससे बनेगा? पहला क्रिया बनेगा पास्ट परफेक्ट टेंस से। तो पहले मैंने तो बनाया कि द पेशेंट हैड डाइड, तो हमारा ये भाग तो सही है। क्यों सही है? क्योंकि यहाँ पर अब आपको बता दिया गया कि पहला वाक्य ये, पहला क्रिया ये है, तो ये पास्ट परफेक्ट के नियम से बनेगा। लेकिन डॉक्टर का आना ये तो दूसरी क्रिया है, तो इसमें से हमको हैड हटाना होगा। नहीं, यहाँ पर जो हैड दिया गया है वो गलत हैड है। अगर यहाँ से हैड हट जाता है तो हमारा ये जो कम है वो ना, वो के में कन्वर्ट हो जाएगा। तो ये पूरा सेंटेंस कैसे बनेगा? The patient had died before, ठीक है ना, The doctor, the doctor came in, है ना, केम के साथ इन आएगा, उसकी जरूरत है, यहाँ पे, यहाँ पर भी इन रख सकते हैं। अब हमारा ये वाक्य सही है, अब हमारा जो ये चीज है ना वाक्य सही है, यानी कि हम दो हैड एक साथ नहीं रख सकते हैं। पूरा आप सारांश ऐसे समझे, एक हैड को हटाना होगा आपको, तो कौन सा हैड हटेगा, जिसमें कि दूसरी क्रिया होगी। हम एक उदाहरण से और इसको समझ, समझते हैं। देखिए तो डायरेक्ट इंग्लिश में, डायरेक्ट इंग्लिश में मेंशन किया जाए। चलिए इस वाक्य को देखा जाए। कह रहा क्या कि the man had died, आदमी मर गया था, है ना, बिफोर the rescue party या रेस्क्यू टीम, आप उसको जो कह ले, हैड अराइव्ड, यानी कि देखिए बचाव दल, बचाव दल के आने के पहले, मतलब मैन कहीं होगा, किसी मुसीबत में होगा, बचाव दल आना था, लेकिन बचाव दल के आने के पहले आदमी मर गया था। इसका मतलब है कि पहला काम तो आदमी के मरने का हुआ और दूसरा काम हुआ बचाव दल के आने का। इसका मतलब है कि हमारा ये सेंटेंस सही है कि गलत है। तो रूल क्या कहता है कि दो हैड का प्रयोग एक साथ नहीं होना चाहिए। पहले इसको समझिए, दो हैड का प्रयोग एक साथ नहीं होना चाहिए। तो कौन सा हैड हटेगा, जिसमें दूसरी क्रिया होगी। पहली क्रिया में तो हैड लगेगा, तो मैन का मरना पहला क्रिया हुआ, रेस्क्यू पार्टी का आना या रेस्क्यू टीम का आना दूसरा क्रिया हुआ। तो हमारा सही लाइन कैसे, सेंटेंस कैसे बनेगा, ठीक है ना, the man had died before, ठीक है ना, the rescue team, the rescue team, ठीक है ना, arrived, the rescue team arrived. चलिए अब हमारा ये कंप्लीट लाइन हुआ। तो बच्चों हम लोगों ने क्या भी देखा, अभी हम लोगों ने देखा कि हम कौन सा दो TENSE एक साथ नहीं रख सकते हैं, और फिर हम लोगों ने ये देखा कि कौन सा TENSE, दो TENSE हम एक साथ रख सकते हैं। तो पूरा अभी तक का वीडियो का निचोड़ क्या रहा, निचोड़ यही रहा कि हम दो हैड एक साथ नहीं और दो विल या दो शैल एक साथ नहीं, बस आप ये समझिए। अगर इतना समझते हैं तो कॉमन एरर पकड़ना बहुत आप लोगों के लिए आसान होगा। चलिए हम लोग अपनी बात को आगे अब बढ़ाते हैं। देखिए अब हमारा जो दूसरा टाइप होगा कॉमन एरर का, वो होगा इरेगुलर वर्ब। अब हम आगे चलते हैं जो कि बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक होगा इरेगुलर वर्ब्स, ठीक है ना। इससे रिलेटेड सवाल आपको देखने बड़े-बड़े एग्जाम्स में, छोटे एग्जाम्स के बारे में मैं बात ही नहीं कर रहा हूं, बड़े-बड़े एग्जाम्स में इससे रिलेटेड सवाल आते हैं। इसमें ना इरेगुलर वर्ब्स क्या होता है, इसका पास्ट TENSE और पास्ट परफेक्ट TENSE का कोई निश्चित नियम नहीं है, कोई निश्चित पैटर्न नहीं है, ठीक है ना। अब इरेगुलर वर्ब कौन से वर्ब होंगे, जिनका पास्ट TENSE और पास्ट परफेक्ट TENSE का बनावट निश्चित नहीं होगा, ठीक है ना, वो वर्ब्स इरेगुलर वर्ब्स कहलाते हैं।
चलिए इससे संबंधित थोड़ा सा देखा जाए, कुछ important V one V two V three देखते हैं, ठीक है ना, जो कि एग्जामिनेशन दृष्टिकोण से बहुत इंपॉर्टेंट है, जो कि एग्जामिनेशन दृष्टिकोण से बहुत इंपॉर्टेंट है। देखिए एक वर्ड होता है, आ, अगर मैं बात करूं तो पहले हम ले लेते हैं, सबसे पहले ले लेते हैं हम हैंग। हैंग मतलब होता है, देखिए हैंग का दो मतलब होता है, हैंग का दो we to, एक हैंग का we to है हैंग्ड और एक हैंग का we to है हंग। थोड़ा ध्यान दिया जाए, एक हैंग का we three है हैंग्ड, ठीक है ना, और एक हैंग्ड का, एक हैंग का we three है हंग। ये इसका मतलब क्या है कि हैंग का दो we to, आप ऐसा समझिए दो we three, तो कौन सा कहाँ लगेगा। देखिए अगर हम व्यक्ति के बारे में बात करें तो व्यक्ति के सेंस में ना इसका इस्तेमाल होता है, व्यक्ति के सेंस में ना इसका इस्तेमाल होता है। फांसी देना, इसको हैंग को कहते हैं फांसी देना, आप इसको ऐसे समझिए, इसको आप ऐसा समझिए, इसका हिंदी होता है फांसी देना। और इन तो इन दोनों का जो प्रयोग होता है ना व्यक्ति के सेंस में होता है, है ना, इन दोनों का जो संबंध होता है वो पर्सन के सेंस में होता है। चलिए, और इन दोनों का संबंध जो होता है ना वस्तु के सेंस में होता है। थोड़ा ध्यान देते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट ये बात है, बहुत इंपॉर्टेंट बात है। देखिए इनका संबंध जो होगा वो वस्तु के सेंस में होगा। इसका हिंदी क्या होगा, लटकाना, ठीक है ना, किसी वस्तु को कहीं पर लटकाना। और इसका अर्थ क्या होगा, फांसी देना। तो हैंग के दो we to और दो we three. अब कौन सा we to, आ, कौन सा रूप का कहाँ इस्तेमाल होगा, इसको समझना होगा। ये सुपर इंपॉर्टेंट है एग्जामिनेशन दृष्टि के लिए, ठीक है ना। देखिए अब आदमी का यूज होगा, दे देगा ये वर्ब। अब आपको समझना होगा कि यहाँ पर इसकी जरूरत नहीं है। जैसे आप उदाहरण के लिए देखते हैं, देखिए तो the man was, the man was, ठीक है ना, convicted, the man was convicted and hanged and hung, ठीक है ना। चलिए यस्टरडे, एक कोई सेंटेंस है, इसको थोड़ा सा समझा जाए। मैन को दोषी करार दिया गया, ठीक है ना, मैन को क्या किया गया, दोषी करार दिया गया। पहले आप ऐसा समझिए, the man was, क्या करा है, क्वेश्चन करें कि the man was convicted, इसको दोषी करार दिया गया, एंड हंग यस्टरडे, और उसको कल फांसी दे दिया गया। चलिए थोड़ा सा ध्यान दिया जाए, फांसी देने के सेंस में हंग का इस्तेमाल नहीं होता है। देखिए हंग का अर्थ होता है लटकाना किसी वस्तु के लिए, यह वस्तु के लिए इस्तेमाल होता है, और इसका अर्थ क्या होता है, लटकाना, टांगना, ये होता है। जबकि फांसी देने के सेंस में हम हैंग का प्रयोग करते हैं, तो हमारा ये जो भाग है ना, ये भाग गलत है, ठीक है ना। हमारा सही क्या होना चाहिए, ये पूरा हम इसको काट देते हैं, हमारा ये भाग जो है रॉन्ग भाग है, हमारा सही भाग होना चाहिए एंड हैंग्ड यस्टरडे। थोड़ा ध्यान दिया जाए तो व्यक्ति का यूज हुआ है, लेकिन हंग का किस रूप का इस्तेमाल कर दिया गया, वस्तु वाला, जबकि यहाँ होना चाहिए व्यक्ति वाला। तो इस तरह के Common एरर आपको काफी देखने को मिलेंगे। हम कुछ और बेहतर एग्जाम्पल देखते हैं। चलिए देखिए, अब एक हम we one लेते हैं, अब हम एक we one लेते हैं, we to और we three अलग अलग पहले करके लेते हैं, एक एक चीज को समझते हैं। देखिए एक होता है बर्न, बर्न मतलब क्या होता है, जलना, आप ऐसा समझिए, ठीक है। अच्छा, इसका दो we to, एक होता है ईडी के साथ बर्नड और एक होता है टी के साथ बर्नट। इसका दो we three, एक होता है बर्नड और एक होता है बर्नट। चलिए दोनों में अंतर क्या पहले ये समझ लिया जाए। देखिए अगर आपको अगर एडजेक्टिव की अगर जरूरत होता है तो एडजेक्टिव क्या होता है ना, we three adjective होता है। अगर आपको एडजेक्टिव चाहिए, देखिए हर वर्ब का we three, आप ऐसा समझिए, हर वर्ब का we three adjective का काम करता है। एक अगर, अगर कोई वर्ब दे दिया जाए, आपसे पूछा जाए कि बर्न का एडजेक्टिव बोलो, तो इसका मतलब होगा कि इसका we three आपको करना होगा, इसका we three करना होगा। बर्न का अगर कोई एडजेक्टिव पूछते कि बर्न का एडजेक्टिव क्या होगा, तो आपको अब देखिए वर्ड तो दो we three मिले, तो कौन सा we three जो होगा एडजेक्टिव होगा, हमें ये समझना है, ठीक है। चलिए तो देखिए we three adjective होते हैं। अब इसमें जो एडजेक्टिव का जो काम करेगा ना, ये काम करेगा, ये, ये, ये भी, ये एडजेक्टिव का काम नहीं करेगा। देखिए दो we three है, एक बर्नड है और एक बर्नट है, ओके। तो जो बर्नट जो ये जो we three होगा ना टी वाला, ये एडजेक्टिव का काम करेगा और ये वर्ब का काम करेगा। दो, दो अंतर समझा जाए। जैसे कि आप इस वाक्य को देखिए, एक वाक्य है कि the child, एक एरर वाक्य पहले लिखते हैं, the child picked up, picked up a burned note, a burned note. चलिए और वाक्य को और आगे भी है, लेकिन अब हमें देखना है कि वाक्य कितना सही और कितना गलत है, ठीक ठीक है ना। चलिए करें कि the child picked up a burned note, बच्चा ने जला हुआ नोट, है ना, हमको कहना है जला हुआ नोट। नोट क्या है, नाउन है। नोट क्या है, नाउन है। तो नाउन के पहले क्या होना चाहिए, एडजेक्टिव होना चाहिए। नाउन के पहले क्या होता है, एडजेक्टिव होता है। लेकिन जो बर्न है ना, ये एडजेक्टिव नहीं है। देखिए इसका एडजेक्टिव जो है ये टी वाला है, ये ईडी वाला नहीं है। तो इसका मतलब है कि यहाँ पर कौन सा नोट होना चाहिए, यहाँ पर होना चाहिए बर्न्ट नोट, नहीं यहाँ पर होना चाहिए बर्न्ट नोट। ये हमारा जो चीज है वो गलत है, क्योंकि नोट के पहले हमारा क्या होना चाहिए, नोट नाउन है, नाउन के पहले क्या होना चाहिए, एडजेक्टिव होना चाहिए। दो we three दिया है तो कौन सा we three adjective होगा, हमें ये समझना है, क्योंकि we three adjective होते हैं, अभी बताया गया कि we three adjective होते हैं। तो इसमें जो टी वाला जो चीज होगा ना, वो एडजेक्टिव का काम करेगा। जैसे कि आप ये, ये देखिए, अगर हमको कहना है जला हुआ, अगर हमें कहना है जला हुआ रोटी, हमें कहना है जला हुआ चेहरा, हमको ऐसा कहना है, ठीक है ना। अब देखिए, अब ये रोटी और चेहरा क्या है, ये तो नाउन है। नाउन के पहले क्या आना चाहिए, नाउन के पहले एडजेक्टिव आना चाहिए। अब दो वर्ड दिया गया है, है ना, एक दिया गया है बर्न्ड। अच्छा एडजेक्टिव कौन होते हैं, अभी क्या कहा गया है, we three adjective होते हैं। तो we three तो हमें दो दिखाई दे रहे हैं, एक बर्न्ड और एक बर्न्ट, थोड़ा समझा जाए। लेकिन इसमें एडजेक्टिव जो होगा ना, ये गलत होगा। हमारा ये जो बर्न्ट है ना, ये ईडी वाला है ना, ये एडजेक्टिव का काम नहीं करता है, एडजेक्टिव का काम टी वाला करता है। इसका मतलब है कि हमारा अगर हमें बनाना है कि जला हुआ रोटी, तो बर्न्ड नोट हमारा सर गलत होगा, बर्न नोट गलत होगा, जला हुआ चेहरा, बर्न फेस गलत होगा, ठीक है ना। इसके जगह पर सही क्या होना चाहिए, तो इसके जगह पर सही होना चाहिए बर्नट नोट और बर्नट फेस, कोई कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। तो इस तरह के Common एरर आपको काफी देखने को मिलेंगे, इरेगुलर वर्ब से संबंधित Common एरर आपको काफी देखने को मिलेंगे। कुछ हम और देखते हैं, है ना, Common एरर जो इरेगुलर वर्ब से संबंधित है। तो बच्चों मैं ये समझता हूं कि ये क्लियर कॉन्सेप्ट एकदम हो गया होगा कि यदि बर्न का अगर कहा जाए कि एडजेक्टिव बताइए तो इसमें भी थ्री एडजेक्टिव का काम करता है। पहले इसको समझ लें, एक वर्ब का भी थ्री एडजेक्टिव का काम करता है। अब इसमें दो भी थ्री है, तो कौन सा भी थ्री एडजेक्टिव का काम करेगा ये हमें समझना होगा। तो इसमें हमें ये पता चला कि इसमें जो टी वाला है ना ये भी थ्री का काम करेगा, ईडी वाला नहीं। लेकिन सबके साथ ऐसा नहीं है, जैसे लर्न, अब एक हम और we to we three देखते हैं, जैसे एक है लर्न, थोड़ा ध्यान दिया जाए, ये we one, इसका we to और इसका we three. तो लर्न का we to क्या होगा, लर्नड, देखिए लर्नड और लर्नट, ओके। इसका we three भी क्या हो जाएगा, लर्नड और लर्नट। चलिए, लेकिन अब हमको एडजेक्टिव तलाशना है कि कौन सा रूप इसका एडजेक्टिव होगा। तो इसमें जानते हैं ये वाला जो रूप है ईडी वाला ना, ये एडजेक्टिव का काम करेगा, इसमें टी वाला नहीं, इसमें ईडी वाला, ठीक है ना। चलिए हम एग्जाम्पल से समझ में आ जाएगा। अगर हमको लिखना है शिक्षित परिवार, अगर हमको लिखना है शिक्षित परिवार, तो शिक्षित परिवार का अंग्रेजी अगर हम लर्न से लिखना चाहते हैं, अगर हम ऐसे लिखते हैं लर्नड फैमिली, तो हमारा ये सेंटेंस सर गलत होगा, क्योंकि फैमिली नाउन है, तो ये हमारा कौन सा भाग होना चाहिए, हमारा एडजेक्टिव होना चाहिए। अभी बताया हूं कि we three adjective होते हैं, लेकिन इसमें दो V three, V three adjective होते हैं, लेकिन इसमें दो we three, एक ईडी और एक टी के साथ। तो इसमें जो होता है ना, ईडी वाला एडजेक्टिव का काम करता है, यानी कि लर्न्ड फैमिली हमारा गलत हो जाएगा, हमारा हो जाएगा लर्न्ड फैमिली। हमें इस तरह से सुधार करना होगा। चलिए कुछ हम लोग और देखते हैं V one, V two, V three जो इंपॉर्टेंट होंगे आपके लिए। चलिए ये अब हम थोड़ा सा और कुछ V one, V two, V three देखते हैं। देखिए कास्ट, कास्ट, कास्ट वर्ब है, तो कास्ट का हिंदी है डालना, बस आप ऐसे समझिए। जैसे वोट को क्या करते हैं ना, कास्ट करते हैं, कास्ट वोट होता है, मत डालने का अंग्रेजी होता है कास्ट वोट, बहुत इंपॉर्टेंट ये है, है ना। कास्ट वोट होता है मत डालना, कास्ट ए ग्लांस होता है नजर डालना, थोड़ा ध्यान दिया जाए। ये कास्ट का इस्तेमाल दो तरह से ज्यादा इस्तेमाल होता है, कास्ट वोट और कास्ट ए ग्लांस। अब कास्ट का जो we to और we three होगा, अब कास्ट का जो we to we three होगा वो हो जाएगा कास्ट कास्ट, इसमें ईडी नहीं होगा, थोड़ा ध्यान दिया जाए। अगर हम ईडी लगाते हैं तो हमारा ईडी गलत हो जाएगा, ये ना कास्ट में ना ईडी नहीं होता, आप ऐसे समझें। इसी तरह से आते हैं ब्रॉडकास्ट, इसी तरह से आते हैं ब्रॉडकास्ट, तो इसमें भी कास्ट लगा हुआ है। देखिए प्रसारण करना, ब्रॉडकास्ट का हिंदी क्या होता है? प्रसारण करना। टेलीविजन से क्या करते हैं, किसी चीज को ब्रॉडकास्ट करते हैं। अब इसमें कास्ट लगा है, ऊपर वाले में ईडी नहीं होना चाहिए कास्ट के साथ। कास्ट का we to क्या होगा? कास्ट, कास्ट। तो ब्रॉडकास्ट का क्या हो जाएगा? ब्रॉडकास्ट, ब्रॉडकास्ट, और इसका we three भी हो जाएगा ब्रॉडकास्ट, we to broadcast और we three भी हो जाएगा ब्रॉडकास्ट। इसी तरह से आते हैं टेलीकास्ट, रेडियो से क्या होता है ना, टेलीकास्ट होता है। चलिए ये भी प्रसारण करना होता है, ठीक है ना। तो सॉरी, ब्रॉडकास्ट जो रेडियो करेगा, टेलीकास्ट टेलीविजन करेगा। तो इसका we to क्या हो जाएगा? टेलीकास्ट, और इसका we three भी क्या हो जाएगा? टेलीकास्ट। थोड़ा ध्यान दिया जाए। इसके बाद एक वर्ड है फोरकास्ट, है ना, भविष्यवाणी करना, किसी चीज का भविष्यवाणी करना। इसका दो we to forecast भी, थोड़ा ध्यान दिया जाए, और फोरकास्टेड भी, इसका दो we to और दो we three. अब आपके जैसा मन वैसे आप लगाइए, फोरकास्ट और फोरकास्टेड, थोड़ा ध्यान दिया जाए। यहाँ पर ये थोड़ा सा उलझाऊ है। देखिए कास्ट का we to we three जस का तस, ब्रॉडकास्ट में कास्ट लगा है तो इसका we to we three जस का तस, टेलीकास्ट में कास्ट लगा है इसका we to we three दोनों जस का तस। लेकिन फोरकास्ट इसमें भी कास्ट लगा है तो हम इसको उसी रूप में लिख सकते हैं अथवा हम उसमें ईडी भी जोड़ सकते हैं, ठीक है ना, हम उसमें ईडी भी जोड़ सकते हैं। एग्जाम्पल्स के लिए देखते हैं कॉमन एरर कैसे पूछता है। पहले कॉमन एरर के कुछ वाक्यों को देखा जाए। The news, the news was broadcasted yesterday, थोड़ा ध्यान दिया जाए, जो कल समाचार का प्रसारण किया गया। चलिए एक कोई वाक्य है, कह रहा है क्या कि the news was broadcasted yesterday, ये वाक्य सही कि गलत है थोड़ा सा चेक कर लेते हैं। तो वाज के बाद we three होना चाहिए, लेकिन ब्रॉडकास्ट का we to और we three तो जस का तस रहता है, इसका मतलब हमारा ये सेंटेंस गलत है। हमें सही सेंटेंस किस तरह से लिखना पड़ेगा, तो हम इस तरह से लिखेंगे, the news was broadcast का we to जस का तस ब्रॉडकास्ट यस्टरडे। हम इस तरह से लिखेंगे the news was broadcast yesterday, ठीक है। चलिए हमारा ये वाक्य सही है। हम इस तरह से एक और वाक्य देखना चाहते हैं। चलिए तो इस बात को देखा जाए, they casted, they casted their votes, their votes against the ruling party, against the ruling party. इसका हिंदी क्या निकलेगा कि उन्होंने, ठीक है ना, जो पार्टी जो रूल कर रही है, जो शासन में पार्टी है, उसके खिलाफ उन्होंने वोट दिया, ठीक है ना। They casted their votes against the ruling party. हमारा ये सेंटेंस सही कि गलत है? तो हमारा ये सेंटेंस गलत है। क्यों गलत है? क्योंकि कास्ट का we to we three तो सेम जस का तस रह जाता है। इसका मतलब है कि हमारा वाक्य किस प्रकार होना चाहिए, ये तो हमारा गलत है, तो सही क्या होना चाहिए, दे, इसको हम इस तरह से लेके चलते हैं, they ठीक है ना, कास्ट, कास्ट का we to we three cast, ठीक है ना, their votes, their votes against the ruling party. अब हमारा ये सेंटेंस सही होगा। तो बच्चों ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इरेगुलर वर्ब से आपको अच्छे अच्छे सवाल देखने को मिलेंगे। <coughs> सबसे ज्यादा फंसाऊ we to we three से सबसे ज्यादा फंसाऊ जो सवाल है अब मैं आपको दिखलाना चाहता हूं, वो है लाई। चलिए हम लोग बात को आगे फिर अभी कुछ और we to we three है उसको थोड़ा सा देखता, देखा जाए। चलिए V one V two V three, देखिए एक ले होता है, ले का मतलब होता है रखना, एक ले होता है, ले का अर्थ होता है रखना, और इसका we to होगा वो लेड होगा, और we three जो होगा वो लेड होगा। थोड़ा ध्यान दिया जाए, ये सब इरेगुलर वर्ब के तहत हम लोग पढ़ने, पढ़ते जा रहे हैं। तो ले का we to होगा लेड होगा, we three लेड होगा, ठीक है ना। और एक होता है लाई, लाई का अर्थ होता है लेटना, थोड़ा ध्यान दिया जाए। अब इसका जो we to होगा वो ले होगा, और we three इसका लेन होगा। देखिए ये फंसा देगा हमें, हमें ना ये फंसा देगा, जबरदस्त तरीका से फंसाएगा, पता नहीं चलेगा कि ये कौन सा ले we one है और कौन सा ले we to है। एक ले we to है, थोड़ा ध्यान दिया जाए, एक ले जो है we to है और एक ले जो है ये we one है। तो देखिए रखने का जब सेंस होगा तो वहां पर ले we one होना चाहिए, और लेटने का जब सेंस होगा तो वहां ले we to होना चाहिए। Common एरर कैसे देता है, थोड़ा सा Common एरर को देखा जाए। चलिए आप इस वाक्य को देखिए, कह रहा है क्या, they laid on the bed for two hours. इसको थोड़ा सा ध्यान से देखा जाए। चलिए हिंदी क्या निकलेगा, बेड पर कोई क्या करेगा, बेड पर कोई लेटेगा ना, बेड पर क्या कोई करेगा, लेटेगा, ओके। लेकिन लेटने के लिए लेट नहीं है, ये तो रखने वाला, ये तो इस तरह से ना ले रखना, थोड़ा ध्यान दिया जाए, इसका we to लेड और इसका we three लेड। ये तो सर रखने वाला का we to दे दिया है, जबकि हमको सोने वाला वर्ड चाहिए ना, हमें सोने वाला चाहिए। वो बिस्तर पर दो घंटे तक सोया रहा, हम, हमको ये कहना है सोने वाला चाहिए। तो इसका मतलब है कि लाई लेटना या सोना जो हो गया, ये आप आ रहा हमारा we one है, तो इसका we to क्या होना चाहिए, ले होना चाहिए, ठीक है ना। तो सोने में लेटने में तो कहीं लेट होता ही नहीं है ना, उसका we to है ना तो we three है, थोड़ा सा ध्यान से देखा जाए। तो इसका मतलब है कि बात है सोने की, लेकिन यूज किसका कर दिया, रखने का। इसका मतलब है कि हमारा ये जो सेंटेंस होगा वो कौन सा सेंटेंस होगा, रॉन्ग सेंटेंस होगा। हमारा करेक्ट कैसे बनना चाहिए, थोड़ा करेक्ट को भी देखते चला जाए तो हमारा इस तरह से होना चाहिए, दे, ठीक है ना। अब यहाँ पर ले होना चाहिए ना, दे ले होना चाहिए, on the bed for two hours. अब हमारा ये जो करेक्ट सेंटेंस हमारा इस तरह से बनेगा, ये हमारा सही होगा। चलिए एक और वाक्य देखते हैं, है ना, बेहतर अंडरस्टैंडिंग के लिए एक वाक्य और देखा जाए। <clears throat> चलिए आप इस वाक्य को देखिए, कह रहा है क्या कि ले ए साइड your books, Hindi पहले निकालते हैं, किताब को आप क्या करेंगे, लेटेंगे कि रखेंगे, पहले आप खुद से पूछ लीजिए किताब को आप क्या करेंगे, तो किताब को आप रखेंगे, तो रखने के लिए ले दिया है, थोड़ा ध्यान दीजिए, मतलब किताब को बगल में रख दो, है ना। इंपरेटिव सेंटेंस है, इंपरेटिव सेंटेंस में वर्ब से लाइन स्टार्ट होता है, तो कह रहे कि ले ए साइड your books, अपने किताब को बगल में रख दो, and lay down for some time, कुछ देर के लिए लेट जाओ। देखिए लेटने के लिए कह रहा है, इंपरेटिव सेंटेंस का नेचर कैसा, सेंटेंस कैसा सेंटेंस है, तो सेंटेंस जो है ना इंपरेटिव सेंटेंस है, और इंपरेटिव सेंटेंस में क्या होना चाहिए ना, वाक्य भी वन से बनता है। लेकिन देखिए ले डाउन, ये ये अगर हम लेटने वाला भी मान लेते हैं तो ये तो भी टू रूप में है, होना क्या चाहिए, भी टू रूप नहीं होना चाहिए सर, यहाँ भी वन रूप होना चाहिए। तो इसका भी वन क्या हो जाएगा, इसका भी वन हो जाएगा लाई डाउन होना चाहिए ना। इंपरेटिव सेंटेंस है, सेंटेंस का पहले नेचर समझिए। इंपरेटिव सेंटेंस में क्या होता है, आदेश दिया जाता है, किताब बगल में रखो और थोड़ी देर के लिए लेट जाओ, ये इंपरेटिव सेंटेंस है। इंपरेटिव सेंटेंस में ना भी वन से वाक्य बनते हैं, ये दिया है भी टू जो कि गलत है, ठीक है ना, ये नहीं होना चाहिए, इसके जगह पर क्या आना चाहिए, भी वन आना चाहिए। तो हमारा करेक्ट सेंटेंस कैसे बनेगा, ठीक है ना, lay aside, lay aside your books and lie down, and lie down, है ना। ये देखिए अब ये भी वन आ गया, for some time, and lie down for some time. अब हमारा ये सेंटेंस जो होगा वो सही सेंटेंस माना जाएगा। तो बच्चों आज का हमारा वीडियो सेशन में TENSE से रिलेटेड कॉमन एरर की बात बस इतना ही। आगे लेकिन वीडियो जारी रहेंगे और इस सीरीज को पूरा किया जाएगा, इसमें भी कई वीडियो आने बाकी हैं। अभी ये आज का ये वीडियो नंबर टू था, इसमें हम लोगों ने दो इंपॉर्टेंट रूल्स को देखा कि हम किस तरह के TENSE को एक साथ रख सकते हैं, किस तरह के TENSE को एक साथ नहीं रख सकते हैं, और कुछ जो इंपॉर्टेंट हम लोगों ने इरेगुलर वर्ब्स को देखा, खासतौर पर हैंग, लाई, ब्रॉडकास्ट, टेलीकास्ट, ये सबसे आपको सवाल जरूर और जरूर देखने को मिलेंगे। तो आज की बात बस इतना ही। Thank you very much.